विधानसभा चुनाव के पहले चरण में नामांकन दाखिल करने की आखिरी तारीख खत्म हो गई है। आखिरी दिन पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती की बेटी इल्तिजा मुफ्ती ने सिरगी फुआरा बिजबिहाड़ा विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के लिए अपना नामांकन पत्र जमा कराया। काफी संख्या में लोग उनके साथ मौजूद रहे। इल्तिजा मुफ्ती ने कहा कि वो क्षेत्र के विकास के लिए काम करेंगी। भाजपा की ओर से किश्तवाड़ विधानसभा क्षेत्र से शगुन परिहार ने अपना नामांकन पत्र भरा। इस मौके पर Jammu Kashmir भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष रविंदर रैना व इलाके के अन्य लोग भी मौजूद रहे। शगुन परिहार ने उम्मीद जताई कि किश्तवाड़ के लोग उनका दिल से समर्थन करेंगे। भाजपा द्वारा महिला कार्यकर्ताओं को टिकट न देने पर महिला कार्यकर्ताओं ने भाजपा कार्यालय के बाहर जम्मू में प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों का कहना था कि एक तरफ सरकार महिला सशक्तिकरण की बात कर रही है और दूसरी तरफ महिलाओं को टिकट नहीं दी गई, जो सरासर गलत है। यूक्रेन दौरे से लौटने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इन दिनों वैश्विक देशों के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री से बात कर रहे हैं। पीएम मोदी ने रूस के राष्ट्रपति पुतिन से बात की। उन्होंने रूस यूक्रेन संघर्ष को लेकर अपनी बात रखी, साथ ही पुतिन की प्रतिक्रिया जानी। इस दौरान पीएम ने पुतिन को यूक्रेन यात्रा की भी जानकारी दी। नेशनल कॉन्फ्रेंस के रामबन की जिला प्रधान सज्जाद शाहिद चुनाव प्रचार के लिए बनिहाल पहुंचे, जहां कार्यकर्ताओं ने उनका भव्य स्वागत किया। इस मौके पर पार्टी नेता ने पार्टी के हक में वोट देने की अपील की और लोगों को आश्वासन दिया कि पार्टी Jammu Kashmir के हित में काम करेगी। भाजपा ने आज एक बार फिर नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस गठबंधन पर सवाल उठाए। एक पत्रकार वार्ता के दौरान भाजपा के प्रवक्ता एडवोकेट सुनील सेठी ने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने गठबंधन से पहले अपना घोषणा पत्र जारी किया और उसके बाद कांग्रेस के साथ गठबंधन किया, जो दर्शाता है कि गठबंधन एक साजिश के तहत किया गया है। उन्होंने कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस पर इसको लेकर कई सवाल उठाए। निजी अस्पतालों द्वारा 1 सितंबर से आयुष्मान योजना के लाभ देने की सुविधा बंद करने के ऐलान के बाद श्रीनगर में डायलिसिस और कैंसर पेशेंट्स द्वारा प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शनकारियों ने इसके खिलाफ नाराजगी जताई और कहा कि अगर ऐसा हुआ तो उनके लिए इलाज करवाना मुश्किल हो जाएगा। उन्होंने सरकार से जल्द मुद्दे को हल करने की मांग की। पुंछ के गांव डालन देगवार में एक दुखद दुर्घटना पेश आई, जिसमें एक ट्रैक्टर चालक की मौत हो गई। ट्रैक्टर चालक की उम्र 22 वर्षीय बताई जा रही है। आपको बता दें कि पुंछ जिले का रहने वाला ये ट्रैक्टर चालक उस समय हादसे का शिकार हो गया जब अचानक इसका ट्रैक्टर नियंत्रण खो बैठा और पलट गया। भाजपा के कार्यकर्ताओं द्वारा अखनूर के फुवारा चौक में टिकट वितरण को लेकर प्रदर्शन किया गया। कार्यकर्ताओं ने कहा कि वो कई वर्षों से पार्टी की सेवा कर रहे हैं और अब पार्टी पैराशूट उम्मीदवारों को मैदान में उतार रही है, जो सरासर गलत है। उन्होंने इस फैसले को वापस लेने और पार्टी की सेवा में जुड़े काबिल उम्मीदवारों को मौका देने की मांग की।